हेलो फ्रेंड्स वेलकम टूर यूट्यूब चैनल अग्रिकल्चर एंजी के मेरा नाम है सोरभ बारावाल और आज हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन ओफ एग्रिकल्चर एंड इट्स ब्रांचेज ये एफसी आई का एक टोपिक है हमने कुछ दिनों से स्टार्ट कर दिया ए दिकत लेने की जरूरत नहीं है आप बस एग्रिकल्चर एंजी के चैनल से जुड़े रहें और पूरे स्लेबर्स को कवर होते देखिए आपको जो परिंट इंपॉर्टेंट लगे वो नोट कर लीजिए गा नहीं तो ये वीडियो एक या दो बार जितना भी अप यह पूरा कंटेंट हम पूरी सीरिज चलाएंगे उसके अंदर आप पूरा कंटेंट एक या दो बार वीडियो देखके रिटेन कर सकते हैं अगर आप सच में seriously prepare कर रहे हैं किसी agriculture से related exam की तो आप हमारा WhatsApp group join कर सकते हैं जिसके लिए phone number, WhatsApp number screen पे दिया गया है इसके लिए 300 per month की cost होगी और अगर आप FCI के लिए prepare कर रहे हैं तो आप हमारा FCI का course purchase कर सकते हैं जिसकी cost है 999 जो कि एक बहुत ही minimum cost है एक इतनी बड़े course के लिए क्योंकि हमारे लिए आपका selection matter करता है ना कि ये cost इसके अंदर आपको six e-books provide की जाएगी जिनके अंदर complete FCI का syllabus होगा और management agriculture दोनों part होगे उसके साथ साथ previous year question papers होगे और videos lecture provide किये जाएंगे और जो videos lecture है इनकी pdf भी आपको daily basis पर provide करती जाएगी guidance दी जाएगी ताकि आप अपनी study पर पूरे focus रहें लास्ट टाइम जब FCI ने अपना exam conduct करवाया था जब मिस्टर अस्वनी कुमार select हुए थे as a AGM और उन्होंने agriculture and gk चैनल से guidance ली थी और हमारा course purchase किया था और उन्होंने अपनी hard work और dedication के साथ FCI का exam crack किया है तो अगर आप भी courses करेंगे तो आप भी कर सकते हैं चलिए अब शुरू करते हैं तो introduction of agriculture first part है introduction और दूसरा part है इसकी branches अब introduction के लिए मैं आपको इस पूरे session का एक overlook देता हूं कि introduction में क्या होगा और branches में तो आपको पताईए introduction में हम क्या करेंगे कि agriculture का कुछ history पढ़ेंगे जो major part है और main part भी है major major history पढ़ेंगे और उसके साथ साथ introduction का मतलब यह होता है कि agriculture कहां से introduce हुआ है agriculture कोई एक छोटी term तो है नहीं जो different crops है या फिर जो different aspects है agriculture के वो कहां से introduce हुए है क्योंकि अपने world में कहीं कहीं अफरिका से कहीं मिडल एशिया से ऐसे करकर के कहीं कहीं से चीजे इंटर्ड्यूज हुई है तो वो जब हम देखेंगे सिरफ major major part cover करेंगे exam point of view से और branches में जो अपनी कुछ साथ branches हैं उनके बारे में डिसकस करेंगे और उनकी सब branches को देखेंगे तो सबसे पहले agriculture की बात करते हैं तो agriculture एक ओ लेटिन वर्ड से बनाए और जिसमें एगर का मतलब है एक है वर्ड एगर और दूसरा है culture एगर और कल्चरा तो एगर का मतलब होता है land और field और culture का मतलब होता है cultivation to cultivate ठीक है therefore the term agriculture means cultivation of land land का cultivation करना अब ये agriculture के अंदर science भी यूज होती है arts भी यूज होती है और ये एक तरह से business भी है science कैसी यूज होती है जो जितनी भी technologies है और जैसे biotech हो गई अपनी और breeding हो गई उसके बाद जितनी अपनी engineering है ये सब अपने science से ही related है science का ही पार्ट है अब art कैसे हो गया ये जितनी भी skillful काम होता है skillful काम होता है agriculture पूरा skills के उपर depend है कि farmers को पता होगा कि कितने depth पे उसको प्लो करना है कितने time पे harvest करनी है कब harvest करना है ये पूरा art के उपर depend है इसके अंदर सिर्फ crops नहीं नहीं livestock वाला पार्ट भी cover होता है वह आगे देखेंगे branches में क्या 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 आता है जैसे कि अब बता दिया कि यह art है science है business है कि अब यह business कैसे है कि large scale पे जब हम agriculture करते हैं जो produce आता है हम उसको markets में बेचते हैं और अपनी life को चलाते हैं अपनी जो economic need होती है वो complete करते है agriculture से ही उसके बाद है आर्ट कैसे क्योंकि है skillful है तो आर्ट हो गया business कैसे क्योंकि मार्केटिंग में मार्केटिंग करते हैं हम इसकी और science हो जाज़े पता यह engineering यह सब अब history वाला पार्ट पढ़ते हैं history में क्या पार्ट है कि अब दो चीज़े हैं आपर देखिए एक है dogs और एक है sheep और goat ठीक है अगर वो question पूछते हैं कि first domesticated animal कौन सा था तो वो आ जाएगा अपना dog और वो 10,000 million years पहले वो रखना सुरू कर दिया था अगर वो पूछते हैं कि ऐसा कौन सा animal था जो agriculture में यूज क्या जाता या फिर अपने किसी products उससे लेने के लिए मतलब आप question को समझना उसके बाद answer देना जिससे कि मतलब अगर वो कहें कि उससे हमें कुछ product मिल रहा हो या फिर economic condition में सुधार आ रहा हो कुछ ऐसा बोले तब वहाँ पे answer होगा sheep या फिर goat sheep आई थी 8720 में domesticate करना शुरू कर दिया था और यह इराक में हुआ था ऐसे ही goat को domesticate करना शुरू कर दिया था 7720 में और वह इराक में start हुआ था सबसे पहले सबसे old है अपना wheat और barley जो की middle east से start हुआ था cultivation होना 7520 में इससे पहले जो 10,000 बीसी था तब तक तो हम hunting ही करते थे उसके बाद है चवालीस सो बीसी चवालीस सो बीसी में मेज का cultivation हुआ मेज पता यह मेक्सिको के लिए famous है उसके बाद 3500 में potato was grown in South America 3500 में potato अब potato फिर से भी आएगा यह South America के लिए सिरफ उसके बाद है 3000 बीसी म बनाने लग गए उसके बाद क्या हुआ 3900 में हमने प्लो को invent किया और irrigation farming स्टार्ट कर दी 2300 में देखे 2300 में क्या आता तीन आता है तो तीन से हमें तीन चीज मिल गई है क्या एक है चिकपी एक है cotton और एक है mustard तो चिकपी cotton और mustard का cultivation कब स्टार्ट हुआ 2300 में अब देखे य हम क्या 22 से मिलता जुलता वर्ड है rice 22 rice तो 2220 में हमने cultivation स्टार्ट किया था राइस का 1500 बीशी में pulses का cultivation शुरुआ यह अपने MP में MP ही pulses के लिए major है MP में मतलब majorly pulses यूग आई जाती है और black gram और green gram black gram यही उसके बाद है 1520 की बात करते हैं 1520 में cultivation of sugar cane barley स्टार्ट हो गया था 1520 में उससी के साथ irrigation farming स्टार्ट कर दी गई थी इंडिया में और यही 1500 BC में अपना pulses भी थी ठीक है और 1500 BC में ही sugar cane और barley स्टार्ट हो गया था इंडिया में irrigation farming इंडिया में स्टार्ट हुआ था 1500 BC में पर वैसे इंडिया को छोड़के बाहर वर्ल्ड को देखे तो irrigation farming स्टार्ट हो गया था 29 BC में उसके बाद 1600 BC में iron plow का use किया जाने लग गया 1400 BC में iron का मतलब use होने लगया था पर प्लो कब बढ़ने लगे 1000 से 1620 BC के भी समें अब सुरू हो गई अपनी 15th century ठीक है century क्या होता है 2020 चल रहा है तो यह हमारी 21 वी century है तो वैसे यह 15th century जिसमें 1500 AD बोलेंगे जिसको कल्टिवेशन ओफ स्वीट सोर ओरेंज हो गया वाइड ब्रिंजल हो गया पोमग्रेनेट हो गया तो इन सब का कल्टिवेशन हो गया अपना सुरू 15 AD मे 1500 AD में अब 1600 AD की बात करें 1600 AD में यहां पर मेजर पार्ट आता है इसमें कुछ चीजे लिखी कवर करनी रह गई वह में बताऊंगा जैसे कि ग्राउंड नट हो गया रबर हो गया चिल्ली हो गया आप देखिए तीन पी आ गए है पोटेटो पापाया और पाइनेपल यह याद रख रख टोमेटो और टैपियोका ठीक है यह तीन टी और तीन पी यह 1680 में तीन और तीन चैसे 1680 इसके साथ साथ रबर हो गया चिल्ली हो गया ग्राउंड नट हो गया ठीक है यह भी 1680 में आते हैं कल्टिवेशन सुरूआ था अब जब हम इंट्रोडक्शन की बात करते हैं इंट् सी क्रोप कब इंट्रीउज हुई थी उसमें हम यह भी देखते हैं कि एगरी कल्चर के जो डिफरेंट एसपेक्ट से वह कब इंट्रीउज हुए थे तो एक मेजर जो पार्ट मैंने कवर किया है वह वोटर स्टोरेज का पानी का स्टोरेज संखलन जो भी बोलते हैं और इस लिए कैनल वगरे कि जरुत पड़ी वैल पॉंड लेक इन सब यह बहुत एक इंपोर्टेंट पार्ट निभाया इन्होंने एंशेंट पीरेड में ठीक है अब मैंने दो पीरेड कवर किये हैं जो मेजर हैं अगर क्योश्चन आएगा हिस्ट्री से तो वह इसी इन दोनों सी भी आ जाएगा नहीं तो बहुत कम लोग मतलब बहुत कम एक्जाम ऐसे होते हैं जिसमें हिस्ट्री इतना डीप में पूछते हैं तो पहला है वैदिक पीरेड जो की पंदरासो बीसी से सोडासो बीसी में का पीरेड है उसमें पीपल एम्पलोर्ट क्राफ्ट्समेन टू ड चैनल्स डिग करें मतलब बोद चैनल को डिग करें रीवर से उनके फिल्ड तक ताकि वह फिल्ड में पानी दे सके वैल इरिगेशन त्रो अब देखें कुच्चा और पुच्चा वैल्स कुच्चा और पुच्चा यह दो तरह एक वह वैल उस टाइम पर डवलप किये गए यह 1st century है 380 में इसमें irrigated rice cultivation started during this period इस टाइम पर irrigated rice शुरू हुआ था हमने किया था cultivation करना सुरू किया था dams और tanks were constructed और इस period के अंदर dams और tank construct करें गया थे ठीक है पूछ सकते हैं कि channels और rivers कब बनाए गये थे यह कुच्चा और पुच्चा कब बनाए गये थे तो वह वेधिक period में cover हो जाएंगे अगर यह कहें कि dams कब बनाने शुरू किये थे टैंक्स कब बनाने शुरू किये थे तो वह पांड्यास पीरेड में शुरू हो जाएंगे तो वेधिक है 1500 शोड़ा सो बीसी और यह है 300 AD next part इसी का एक छोटा सा ओर cover कर लिया कि traditional rainwater harvesting के कौन कौन से system बोल सकते हैं तो वह है tank का तलाई नाड़ा नाड़ी अलग अलगे तालाब खदिन सार सागर समान्द तो यह बस एक बर go through हो जाओ इनसे कि वह पूछ सकते के इन में से कौन सा rainwater harvesting का एक traditional तरीका नहीं है या फिर कुछ अलग-अलग नाम दे देंगे और इन में से एक लिख देंगे दो लिख देंगे कि इन में से कौन सा traditional rainwater harvesting का एक system है तरीका है ठीक है एक bamboo method भी है वह बहुत ही मतलब एक typical method है bamboo method of water harvesting तो cover नहीं क काफी है अब उसके बाद मैंने कहा था कि क्रोप्स का introduction का मतलब ही होता है कि कहां से वह इंटर्ड्यूश यह कहां से वह आई है कई कोई अफ्रीका से आई है कोई Mexico से आई है कोई Middle East से आई है तो पहले देखते हैं यह पोर्ट ग्यूज से कौन से आई है दो मेजर जहां से सीरियल और पर्टी झियूज से आया है ओल सीड में अर एकिस अई पोजिया जो आपना ग्राउन नट है अच्छा क्योश न बन सकता है कि अ ग्राउन नट कहां से इंटर्ड्यूश यह है तो वह पोर्ट ग्यूज से इंटर्ड्यूश है वैजी टेवल में जो तो केस्टड एपल और गवावा ये तीन अपने पोड़ ग्यूज से इंटर्डूज हुआ है नार्कोटिक्स जो होते हैं नार्कोटिक्स वो उन में तुबय को पोड़ ग्यूज से इंटर्डूज हुआ है अगर हम स्पाइसिज और कॉंडिमेंट्स की बात करें तो कैप्सिकम एनम मतलब अपनी चिली चिली पोड़ ग्यूज से इंटर्डूज हुई है आए अगर अगर सुडो से रिल्स की बात करें तो अपना ओड्स एवीन सेटीवा उसके बाद ग्रेइन लेग्यूम्स की बात करें तो केस्टेनो स्परमम, औस्ट्रेले मतलब ब्लैक बीन, पाइसम सैटिवम मतलब पी, फाइबर क्रोप तो अपना कोटन धीक है, पिछले में आया था ग्राउंड नट जो इंपोटन था, यहां पे फाइबर क्रोप में कोटन जो इंपोटन था, वैजी टेबल में क्या आ जा जाएगा, बीट रूट आ जाएगा, कोली फ्लोर आ जाएगा, सेलरी आ जाएगा, स्कुएश आ जाएगा, चिकोरी आ जाएगा, स्वीट पेपर, कैरट, ओरेंज टाइप वाला लेट्यूस, टॉमेटो, स्वीट पी, यह सब आ जाएंगे, ब्रीटेसर्स के द्वारा इनिमल हजबेंटरी, उसके बाद है फिशरी साइंस, उसके बाद आता है गल्चर इंजीनियरिंग और अपना होम साइंस, एग्रोनोमी की बात करें, एग्रोनोमी में हम क्या पढ़ते हैं, एग्रोनोमी में हम पढ़ते हैं उसकी फीजिकल, फीजियोलोजिकल और कैमिकल य जो soils है, अपना atmosphere है, इन सब का plant के उपर क्या effect पड़ता है, कैसा atmosphere होगी, तो कैसी growth होगी, मतलब इनके interaction के बारे में पड़ते हैं, एक तरह से, ठीक है, इसी के अंदर अपनी soil microbiology, agriculture microbiology, ये सब इसी के अंदर cover होता है, horticulture को आपको पता ही है, horticulture को मैंने आगे थोड़ा सा detail में किया है, forestry में, जितने भी trees है, cultivation के लिए, arboriculture, बोल सकते हैं, जैसे जो wood के लिए होता है, उसके बाद है, animal husbandry में पता है, जो cow, buffalo, और ये बफलो, इसके साथ goat, sheep, इन सब के बारे में animal husbandry, और fisheries के बारे में तो आ B.Tech वार लोगों जादा पता होगा, agriculture engineering में, engineering के जो tools बनते हैं, ये सब इसके अंदर cover हो जाएंगे, जो tractors है, जो उनकी motors है, जो harvesting system है, और harvesting equipment है, ये सब agriculture engineering में cover हो जाएंगे, किस तरह से और कैसे help करते हैं, home science के अंदर, home science ये एक general part हो गया, जिसके अंदर general life के बारे में हो तो agronomy की बात करें, deals with the production of various crops which include food crops, fodder crops, fiber crops, sugar, oilseed, the aim is to better food production and how to control the disease, ये आजाएगा agronomy में के कैसे हम अपनी yield को improve करें, और कैसे उनको disease से बचाएं, होटी कल्चर में क्या आजाएगा, ये fruits में, vegetable में, pomology, olary culture और florology कुछ ऐसा करके हैं, आगे लिखी हो है, ornamental plants, spices, condiments, beverages इनके साथ, इन सब को cover करता है, अपना होटी कल्चर, forestry की बात करें, deals with production of large scale cultivation of perennial trees, perennial trees मतलब जो 2 seasons से ज़्यादा लेते हैं, अपना life cycle पूरा करने में, तो trees तो होते ही हैं, 5, 10, 15, 20, 100 साल के होते हैं, बर्गत वगरा, तो ये perennial trees आ जाते हैं, for supplying woods, timber, rubber, and also raw material for industries, rubber कब बढ़ा है, हमने थोड़े टाइम पहले, rubber बढ़ा है, 1600 AD में आया था ये, ठीक है, एनिमल हजबेंटरी में, deals with the agricultural practices of breeding and raising of livestock, livestock जो हमारे गाय बैंस पास जो हैं, जो इनको हम रख रहे हैं, उनकी breeding को, उनकी raising को, in order to provide food for women, उनको रखना, उनकी care करना, ताकि हम उनसे food ले चुकें, जो हमने ही consume करना है, to provide power, drought and manure for crops, और दूसरा की, उनको हम यूज़ कर सकें अपने fields में, और manure, जो उनस, cow dung होगा या फिर dung होगा mainly, उसको as a manure भी यूज़ कर सकें, उसके बाद फिशरी साइन्स में कादर, deals with the practices of breeding, rearing of fishes, including marine, inland fishes, shrimps, prawns, in order to provide food, feed and manure, मतलब, fishes का एक तरह से cultivation करना था कि हम उनसे food, feed and manure ले सकें, अगला पार्ट है, agriculture engineering deals with the machinery, for field preparation, inter cultivation, harvesting, post harvesting processing, including soil, water conservation, engineering and bio energy, यह सब पार्ट कवर होजाता है, agriculture engineering के अंदर, home science के अंदर application utilization of agricultural produce in better manner in order to provide nutritional security, including value addition and food preparation, home science के अंदर जो general life, मतलब general चीज़े हो जाएंगे, एक अपने harvesting production से निकलने के बाद की बात है, जैसे कि उनको उनसे food prepare करना, उनकी value addition करना, ठीक है, और nutritional security को maintain रखना, यह सब home science के अंदर, कवर हो जागी, अब है division of horticulture crops, ठीक है, अब जैसे कि पहला है pomology, pomology जैसे दो word कौन से दो word है, pomom और जिसका meaning of fruit and logus मतलब discourse और study, लोगस का मतलब study होता है, discourse यह तो, study is यह, so pomology is the study of cultivation of fruit crops, for example mango support, गवावा, grapes, banana, etc, fruits is developed and mature ovary, अब जो कुछ थोटे exam होते हैं, उनमें ऐसे question भी पूछ लेते हैं, कि fruit क्या है, mature ovary है, और ऐसे 4-5 option दे देंगे, आपको mature seed है, या फिर कुछ कुछ भी बोल देंगे, with or without accessory parts and which is generally eaten as raw, fruits वो होते हैं, जो कि raw consume किये जाते हैं और बिना processing के मतलब एक तरह से fruits, फिर नहीं तो फिर वो fruit juice हो जाएगा, अगर हम उसका कुछ उसके साथ processing करेंगे, और यह क्या होता, इसको यह matured ovary होता है, तो यह याद रखे, mo matured ovary, उसको बाद है, culture क्या आता है, कल्टी ओलेरी का मतलब है, port hubs और culture का मतलब होता है, cultivation, आज कल ओलेरी कल्टर को मेंली, cultivation of vegetable के लिए ही use किया जाता है, अब उसके बाद है फलोरी कलच्छर फलोरी कलच्र में क्या होता है सिर्फ फलावर ओर्नमेंटल ये सब इन सबको इंक्लूड किया जाता है विच डील विच दील सीप्ट तर天 हमर्शियल ग्रोईग मार्केटिंग अरेंजिंग flowers ornamental plants which includes anvles, binervles, perineals, tree, sherbs, climber, herbaceous, perineals ठीक है, तो यह सब floriculture के अंदर cover हो जाता है, flowers होगे, ornamental plants होगे, ठीक है, चाहे वो annual हो, चाहे वो bineal हो, चाहे वो perineal हो, tree हो, sherbs हो, climber हो, या फिर herbaceous, perineals हो, लेंडस्केपिंग में क्या होता, लेंडस्केपिंग एक तरह से हम फ्लोरि कल्चर से रिलेटीड फिल्ड है ये, जिसमें हम अपने लेंड को सजाने के लिए अपनी जगाये को, अपनी सपेस को, चाए वो इंडौर और चाए आउटौर हो, नेचरल ब्यूटी प्लांट्स के साथ सजाने के लिए उसी को मतलब यह जो एक्टिविटी है इसी को हम लैंड्सकेपिंग बोलते हैं इस डिजाइन एंड अल्टरनेशन ओफ अपोर्शन ओफ लैंड बाइ यूज ओफ प्लांटिंग मैटिरियल एंड रिकन्स्ट्रक्शन ठीक है जो चाहे वह इंडोर हो चाहे इंडोर हो हम अगर नैचरल ब्यूटी के साथ उसको मतलब जो प्लांट्स वगरा है हर्ब शार्प सब के साथ सजाते हैं तो उसको लैंडस्केपिंग बोल द्यते हैं जिसका यूज with mainly gardening पोस्ट हार्वेस्ट हैंडलिंग, हार्वेस्टिंग के बाद, मैचोर हो चुकी है, क्रोप्स कट हो चुकी है, अब यह प्रोडक्स आचुका है, इसके बाद हम उसको हैंडलिंग कैसे करेंगे, ग्रेडिंग करेंगे, पैकेजिंग करेंगे, स्टोरेज करेंगे, प्रोसेसिं हो रहा है सब का सब post harvest है कि इसे के साथ अपना ये छोटा सा lecture खतम होता है इसमें मैंने दो topics cover किए हैं अपने FCI के exams के syllabus से और कल इसे next दो topic cover कर दूँआ और ऐसे ही normal चोटी videos मतलब agriculture and GK की जो टीम है यह पूरा स्लेबस कवर करने की कोशिस करेगी ऐसे ही छोटी छोटी वीडियो के साथ जिससे ज़्यादा बर्डन भी ना पड़े एक साथ और उमीद करता हूं आपको ये छोटी सी हलकी सी सिंपल सी वीडियो पसंद आई होगी और आप एग्रिकल्चर एंड जी के चैनल से जुड़े र अगर आप एक्जाम की प्रिप्रेशन कर रहे हैं तो आप इससे जुड़े रहे हैं अगर आपको स्पेशल गाइडेंस से ये तो आप हमारे एग्रिकल्चर एंड जी के चैनल के वर्टसेप ग्रूप से जुड़ सकते हैं जिसके लिए नंबर स्क्रीन पे दिये हैं अभी ह इसके साथ मैनेजमेंट कर रहे हैं और अधर जो भी अपकमिंग एक्जाम है या फिर थोड़े लेट अपकमिंग है वो फ्यूचर अपकमिंग है उनको भी कवर कर रहे हैं तो आप हमारे एग्रिकल्चर एंड जी के चैनल से जुड़िए और हमारे साथ प्रिपेर करें थै थान है तो आप हैं तो आप हैं था हैं थैंजा को एंग कर रहे हैं तो आप हैं तो